Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव। आप सबको पता है 23 नवंबर को है देवउठनी एकादशी का बहुत ही विशेष सा, बहुत ही सुंदर सा दिन। हिंदू धर्म में देवउठनी एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। इस एकादशी के बाद से सभी मंगल कार्यों की शुरुआत होती है। देवउठनी एकादशी के अगले दिन द्वादशी तिथि पर tulshivivah होता है। यही नहीं, देवउठनी एकादशी पर भगवान श्रीहरि योग निद्रा से जागते हैं। यही वजह है कि इस दिन तमाम उपायों से व्यक्ति अपनी समस्याओं से छुटकारा पा सकता है। यदि आप समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इसके लिए देवउठनी एकादशी के दिन ये उपाय कर सकते हैं। इस एकादशी को देवउठनी एकादशी के रूप में जाना जाता है। मान्यता है कि इसी दिन भगवान विष्णु 4 महीने बाद योग निद्रा से जागते हैं। साथ ही इसे prabodhiniekadashi भी कहा जाता है। अब हम देवउठनी एकादशी के दिन 3 उपाय के बारे में जानेंगे जिससे भगवान विष्णु को प्रसन्न कर सकते हैं एवं अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। देखिए, पहला उपाय, देवउठनी एकादशी के दिन हल्दी डालकर करें स्नान। देवउठनी एकादशी तिथि के दिन भगवान विष्णु की कृपा प्राप्ति के लिए पानी में सुबह एक चुटकी हल्दी डाल करके उससे स्नान करें। साथ ही इस दिन पीले रंग के कपड़े अवश्य पहनें, क्योंकि पीला रंग भगवान विष्णु को बहुत प्रिय माना गया है। ऐसा करने से आपके ऊपर भगवान विष्णु की कृपा बनी रहेगी। खासकर आपकी धन संबंधी समस्या दूर हो जाएगी। दूसरा उपाय, देवउठनी एकादशी के दिन गाय के दूध से स्नान कराएं। एकादशी के दिन भगवान विष्णु को पहले शंख में गाय का दूध भरकर स्नान कराएं, फिर इसके बाद गंगा जल या नर्मदा जल से स्नान कराएं। ऐसा करने से व्यक्ति की आर्थिक समस्याएं दूर होंगी। भगवान विष्णु की पूजा के दौरान ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जप करें। इससे जीवन में आ रही परेशानियां दूर होंगी। भगवान विष्णु की पूजा में शुद्ध घी का दिया जरूर जलाएं एवं भोग में तुलसी दल रखकर अर्पित करें। तीसरा उपाय, देवउठनी एकादशी के दिन जिस व्यक्ति को विवाह में बाधा आ रही हो वह दूर होगी। यदि किसी व्यक्ति को विवाह आदि में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो वह भी देवउठनी एकादशी के दिन कुछ उपाय कर सकता है। इसके लिए भगवान विष्णु की पूजा के दौरान उन्हें केसर, पीले चंदन या हल्दी का तिलक लगाएं। इसके बाद भगवान विष्णु को पीले रंग के फूल अर्पित करें। इससे जल्द ही विवाह के योग जरूर बनेंगे एवं अपनी मनोकामना पूर्ण करना चाहते हैं तो इसके लिए देवउठनी एकादशी के दिन पीपल के पेड़ में जल जरूर अर्पित करें। ऐसा माना जाता है कि पीपल के पेड़ में भगवान विष्णु का वास होता है। जल अर्पित करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। ठीक है ना? करके देखना। इस उपाय को कोशिश किया है मैंने आपको अच्छे से समझाने की। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना।
अगर आपको कुछ भी डाउट या समस्या हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव।